नमश्कार आप देख रेबी नूस और मैं हूँ आपके साथ निशा पेम मोदी ने मन की बाद के चौरासवी कड़ी से देशवासियों को रूबरू हुए है ये इस वर्स की आखरी कड़ी थी आपको बता देए कि जैसा कि आप तस्वीरों में देख रहे हैं कि उन्होंने ग्रूप कैप्टन वरून सिंग का जुक्र किया उन्होंने देश के पहले सीडिसी जनरल विपिन रावत को भी याद किया देखे इस पूरी रिपोर्ट को मेरे प्यारे देश्वासियो नमस्कार इस समय आप 2021 की विदाई और 2022 के स्वागत की तैयारी में जुटे ही होंगे नए साल पर हर व्यक्ति हर संस्ता आने वाले साल में कुछ और बहतर करने बहतर बनने के संकल्प लेते हैं पिछले साथ सालों से हमारी ये मन की बात भी व्यक्ति की, समाज की, देश की अच्छाईयों को उजागर कर और अच्छा करने और अच्छा बनने की प्रेणा देती आई हैं इन साथ वर्षों में मन की बात करते हुए मैं सरकार की उपलब्धियों पर भी चर्चा कर सकता था आपको भी अच्छा लगता, आपने भी सराहा होता लेकिन ये मेरा दसकों का अनुभव है कि मिडिया की चमक दमक से धूर, अखबारों की सुर्खियों से धूर कोटी-कोटी लोग हैं जो बहुत कुछ अच्छा कर रहे हैं वो देश के आने वाले कल के लिए अपना आज खपा रहे हैं वो देश के आने वाले पीडियों के लिए अपने प्रयासों पर आज जी जान से जुटे रहते हैं ऐसे लोगों की बात बहुत सुकुन देती हैं, गहरी प्रिणा देती हैं मेरे लिए मन की बात हमेशा से ऐसे ही लोगों के प्रयासों से भरा हुआ, खिला हुआ, सजा हुआ, एक सुन्दर उपवन रहा है, और मन की बात में तो हर महीने मेरी मसकत ही इस बात पर होती है, इस उपवन की कौन सी पंखुडी आपके बीच लेकर क्या हूँ? मुझे खुशी है कि हमारी बहुरतना वसुंधरा के पुन्यकारियों का अविरल प्रवा निरंतर बहता रहता है, और आज जब देश अमरित महोत्सों मना रहा है, तो जो जन शक्ती है, जन जन की शक्ती है, उसका उलेक, उसके प्रयास, उसका परिश्रम, भारत के और मानुत के उजवल भविश के लिए एक तरह से गारंटी देता है, साथियों, ये जन शक्ती की ही ताकत है, सबका प्रयास है, कि भारत सो साल में आई सबसे बड़ी महामारी से लड़ सका, हम हर मुश्किल समय में, एक दूसरे के साथ, एक परिवार की तरख खड़े रहे, अपने मह मुले या शहर में किसी की मदद करना हो, जिससे जो बना उससे ज्यादा करने की कोशिश की, आज विश्व में वैक्सिनेशन की जो आंखडे हैं, उनकी तुलना भारत से करें, तो लगता है कि देश ने कितना अभूत्पुर्व काम किया है, कितना बड़ा लक्षा हासिल कि वैक्सिन की 140 करोड डोच के पड़ाव को पार करना प्रते एक भारतवासी की अपनी उपलब्दी है, ये प्रते एक भारतिय का व्यवस्था पर भरोसा दिखाता है, विज्यान पर भरोसा दिखाता है, विज्यानिकों पर भरोसा दिखाता है, और समाज के प्रति, अपने दाईत्वों को निभार है हम भारतियों के इच्छा शक्ति का प्रमाण भी है लेकिन साथियों हमें ये भी ध्यान रखना है कि कोरोना का एक नया बेरियंट दस्तक दे चुका है पिछले दो वर्षों का हमारा अनुव हो है कि इस बैस्विक महामरी को परास करने के लिए एक नागरिक के तोर पर हमारा खुद का प्रयास बहुत महत्मपून है कि जो नया आमिक्रोन वेरेंट आया है उसका अध्यन हमारे वेज्यानिक लगातार कर रहे हैं हर रोज नया डेटा उन्हें मिल रहा है उनके सुझाओं पर काम हो रहा है ऐसे में स्वयम की सजगता स्वयम का अनुशासन कोरोना के इस वेरियंट के खिलाप देश की बहुत बड़ी शक्ति है हमारी सामुहिक शक्ति ही कोरोना को परास्त करेगी इसी दाइत्व बहुत के साथ हमें 2022 में प्रवेश करना है मेरे प्यारे देश्वासियों महाभारत के युद्ध के समय भगवान सरी कृष्ण ने अर्जुन को कहा था नभहस पुर्षम दिप्तम याने गर्व के साथ आकास को छुना ये भारतिय वायु सेना का आदर्श्वाक्य भी है माभारती की सेवा में लगे अनेक जीवन आकास के इन बुलंदियों को रोज गर्व से छूते हैं हमें बहुत कुछ सिखाते हैं ऐसा ही एक जीवन धा ग्रूप केप्टन वरुन सीं का वरुन सीं उस हेलिकोप्टर को उड़ा रहे थे जो इस महिने तमिलनाडू में हाथसे का शिखार हो गया उस हाथसे में हमने देश के पहले सिडियेस जनरल विपी नरावत और उनकी पत्नी समेत कई वीरों को खो दिया वरुन सीं भी मौत से कई दिन तक जाबाजी से लड़े लेकिन फिर वो भी हमें छोड़ कर चले गए वरुन जब अस्पताल में थे उस समय मेरे सोशल मीडिया पर कुछ ऐसा देखा जो मेरे रदे को छूग गया इस साल अगस्त महीं उन्हें शौरिश चक्र दिया गया था इस सम्मान के बाद उन्होंने अपने स्कुल के प्रिंसिपल को चिठी लिखी थी इस चिठी को पढ़कर मेरे मन में पहला विचार यही आया कि सफलता के सिर्ष पर पहुँच कर भी वे जड़ों को सीचना नहीं भूले दूसरा कि जब उनके पास सेलिबरेट करने का समय था तो उन्होंने आनी वाले पीडियों की चिंदा की वो चाहते थे कि जिस कुल में वो पढ़े वहां के विध्यार्थों की जिन्दगी भी एक सेलिबरेशन बने अपने पत्र में वरुन सीजी ने अपने पराक्रम का बखान नहीं किया बलकि अपनी असफलताओं की बात की कैसे उन्होंने अपनी कम्यों को काबिलियत में बढ़ला इसकी बात की इस पत्र में एक जगह उन्होंने लिखा है it is okay to be mediocre not everyone will excel at school and not everyone will be able to score in the 90s if you do it is an amazing achievement and must be applauded however if you don't don't think that you are mean to be mediocre you may be mediocre in school but it is by no means a measure of things to come in life find your calling it could be art music graphic design literature etc whatever you work towards be dedicated do your best never go to bed thinking I could have put in more efforts साथ्यों आवसत से असाधान बनने का उन्होंन जो मन्त दिया है वो भी उतना ही महतोकुन है इसी पत्र में वरुनसी ने लिखा है never lose hope never think that you cannot be good at what you want to be it will not come easy it will take sacrifice of time and comfort I was mediocre and today I have reached difficult milestone in my career do not think that 12th board marks decide what you are capable of achieving in life believe in yourself and work towards it वरुन ने लिखा था कि अगर वो एक भी स्टूडन को प्रेणा दे सके तो ये भी बहुत होगा लेकिन आज मैं कहना चाहूँगा उन्होंने पूरे देश को प्रेणित किया है उनका लेटर भले ही केवल स्टूडन से बात करता हो लेकिन उन्होंने हमारे पूरे समाज को संदेश दिया है साथियों हर साल मैं ऐसे ही विशहों पर विध्यारतियों के साथ परिक्षा पर चर्चा करता हूँ इस साल भी एक्जाम से पहले मैं स्टूडन्स के साथ चर्चा करने की प्लानिंग कर रहा हूँ इस कारकम के लिए दो दिन बात 28 दिसम्बर से mygov.in पर रजिस्ट्रेशन भी शुरू होने जा रहा है इस रजिस्ट्रेशन 28 दिसम्बर से 20 जनवरी तक चलेगा इसके लिए क्लास 9 से 12 तक के स्टूडेंट्स, टीचर्स और परेंट्स के लिए ओनलाइन कमपेटिशन भी आउजित होगा मैं चाहूंगा कि आप सब इसमें जरूर हिस्साले आप से मुलाकात करने का मौका मिलेगा हम सब मिलकर परिक्षा, केरियर, सफलता और विद्यारती जीमन से जुड़े अनेक पहलो उपर मन्थन करेंगे मेरे पैरे देश्वासियों, मन की बात में अब मैं आपको कुछ सुनाने जा रहा हूँ जो सरहत के पार कहीं बहुत दूर से आई है ये आपको आनदित भी करेंगी और हैरान भी कर देंगी शचाता शुपला मलेचे सिर्काला शाष्के शामाला मातारा बंब मातारा शुप्रे जोस्ना पादादा के तया लामनी बुर्णा को सुमिता भुमादा रसा पैंदी शुगा शैनी, शुमादा का शैनी मुझे पूरा विश्वास है कि ये सुनकर आपको बहुत अच्छा लगा हुआ गर्व की अनुभुती हुई होगी बंदे मात्रम में जो भाव नहीत है वो हमें घर्व और जोस से भर देता है साथियों, आप ये जरूर सोच रहे होंगे कि आखिर ये खुबसरत वीडियो कहा का है? किस देश से आया है? इसका जवाब आपके हरानी और भड़ा देगा बंदे मात्रम पस्थुत करने वाले ये स्टूडन्स ग्रिस के हैं वहाँ वे इलिया के हैस्कूल में पढ़ाई करते हैं इन्होंने जिस खुबसूरती और भाव के साथ बंदे मात्रम गाया है वह अद्भूत और सरानी है ऐसे ही प्रयास दो देशों के लोगों को और करिब लाते हैं मैं ग्रिस के इन छात्र छात्राओं और उनके टीचस का अभिनंदन करता हूँ आज हादी के अमृत महोत्सव के दोरान किये गए उनके प्रयास की सराना करता हूँ साथ्यों मैं लखनव के रहने वाले निलेश जी की एक पोस्की भी चर्चा करना चाहूँगा निलेश जी ने लखनव में हुए एक अनूठे ड्रॉन शो की बहुत प्रसंशा की है ए ड्रॉन शो लखनव के रेसिदेंसिक शित्र में आयुजित किया गया था अठारा सो सत्तावन के पहले स्वतंतरता संग्राम की गवाही रेसिदेंसिकी दिवारों पर आज भी नजराती है रेसिदेंसि में हुए ड्रॉन शो में भारती स्वतंतरता संग्राम के अलग-अलग पहलूं को जीवन्त बनाया गया चाहे चावरी-चावरा आंदोलन हो काकोरी ट्रेन की घटना हो या फिर नेता जी सुभास बाबु का अधम्य साहस और पराक्रम इस ड्रॉन सो ने सबका दिल जीत लिया आप भी इसी तरह अपने शहरों के गावों के आजहादी के अंदोलन से जुड़े अनिश्य पहलूं को लोगों के सामने ला सकते हैं इसमें टेक्नलोजी की भी खूब मदर ले सकते हैं आजहादी के अमृत महोत्सव हमें आजहादी की जंग की स्मृतियों को जीने का अवसर देता है उसको अनुभव करने का अवसर देता है ये देश के लिए नए संकल्प लेने का कुछ कर गुजनने की इच्छा सकती दिखाने का प्रेरक उत्सव है प्रेरक अउसर है आईए स्वतंत्रता संग्राम की महान विभूतियों से प्रेजित होते रहें देश के लिए अपने प्रयास और मजबूत करते रहें मेरे पहरे देशवासियो हमारा भारत कई अनेक असाधारन प्रतिभाओं से संपन है जिनका कृतित्व दूसरों को भी कुछ करने के लिए प्रेरित करता है ऐसे ही एक व्यक्ति है तेलंगना के डॉक्टर कुरेला विठलाचारिय जी उनकी उम्र 84 साल है विठलाचारिय जी इसकी मिसाल है कि जब बात अपने सपने पूरे करने की हो तो उम्र कोई माइने नहीं रखती साथियों विठलाचारिय जी की बचपन से एक इच्छा थी कोई एक बड़ी सी लाबरेरी खोले देश तब गुलाम था कुछ परिस्तितियां ऐसी थी कि बचपन का वो सपना तब सपना ही रह गया सभय के साथ बिठलाचारिय जी लेक्चरर बने तेदूगु भाषा का गहन अध्यन किया और उसी में कई सारी रचनाओं का स्रजन भी किया छे साथ साल पहले वो एक बार फिर अपना सपना पूरा करने में जूटे उन्होंने खुद की किताबों से लाइबरेल की शुरुवात की अपने जीवन भर की कमाई इसमें लगा दी और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो उसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें साथ ही सब्स्टाइब करना ना भूलें नमस्कार